हाय फ्रेंड्स, फिर से एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। अभी अभी Flipkart ने अपना यूपीआई पेमेंट फीचर लॉन्च किया है, जहां पर आप Flipkart में अपना यूपीआई अकाउंट सेटअप करके आप आसानी से किसी को भी कहीं भी पेमेंट कर सकते हो, बिल पेमेंट कर सकते हो, मोबाइल रिचार्ज कर सकते हो, या फिर किसी के भी UPI ID या फिर किसी के यूपीआई नंबर पर आप पैसे भेज सकते हो। सो फ्रेंड्स, वीडियो काफ़ी नॉलेजफुल होने वाला है, तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो मैं आप सभी के लिए लाते रहता हूँ। सो आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप Flipkart UPI का किस तरह से कम्प्लीटली यूज कर सकते हो। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में Flipkart एप्लीकेशन को ओपन करना है। Flipkart एप्लीकेशन को ओपन करते हैं ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। जस्ट आपको सबसे पहले ऑप्शन दिया गया है यहाँ पर ऊपर में स्कैन एंड पे का, जस्ट आपको इस बटन पर क्लिक करना है, तभी आप अपने Flipkart UPI को एक्टिवेट कर पाओगे। जस्ट आपको स्कैन एंड पे वाले बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाता है, जहाँ पर स्कैन एनी क्यूआर कोड लिखा हुआ ऐसा ऑप्शन देखने को मिलता है। जस्ट आपको नीचे में यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन देखने को मिलता है। पहला है सेंड मनी, दूसरा ऑप्शन है स्कैन एंड पे और तीसरा ऑप्शन है माई यूपीआई। जस्ट आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको माई यूपीआई वाले बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस बटन पर क्लिक करते हो आपके सामने यहाँ पर ऐसा एक इंटरफेस लोडिंग ले लेगा। सबसे पहले यहाँ पर बता दूं कि अगर आप Flipkart UPI से फर्स्ट ऑर्डर करते हो Flipkart पर तो आपको पच्चीस रुपये का फ्लैट कैशबैक यहाँ पर मिलता है आप लोगों को। तो देखिए यूपीआई सेटअप करने के लिए आपके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए और आपके पास बैंक में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होना चाहिए। जस्ट यहाँ पर देखिए एड बैंक अकाउंट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना बैंक सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक अकाउंट को आप यहाँ पर सिलेक्ट करोगे। जैसे कि मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ बैंक ऑफ बड़ौदा, ठीक है। यहाँ पर मैंने सर्च किया, यहाँ पर आ चुका है बैंक ऑफ बड़ौदा मेरे सामने। जस्ट इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करोगे आपको यहाँ पर परमिशन अलाउ करेंगे। यहाँ पर मैंने परमिशन अलाउ कर दिया। अब जस्ट यहाँ पर एसएमएस वेरीफाई होगा और यहाँ पर ये मेरे बैंक अकाउंट के डिटेल्स को डिटेक्ट कर लेगा। यहाँ पर देखिए डिटेक्ट कर लिया है। यहाँ पर मेरा बैंक अकाउंट का लास्ट का चार डिजिट यहाँ पर शो हो रहा है। तो यहाँ पर मेरा जो बैंक अकाउंट है वो यहाँ पर सेट हो चुका है। जस्ट यहाँ पर डन पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि मेरा जो बैंक अकाउंट है वो यहाँ पर ऐड हो चुका है। अब हमारे सामने ऐसा ऑप्शन देखने को आ रहा है। अब देखिए बहुत सारे लोग पूछेंगे कि Flipkart आखिर पेमेंट किस बैंक के साथ मिलकर कर रहा है। तो यहाँ पर आप लोगों को बता दूँ कि Flipkart जो है एक्सिस बैंक के साथ मिलकर यह जो पेमेंट वाला सिस्टम है उसको ऑपरेट कर रहा है। तो Flipkart और एक्सिस बैंक का पार्टनरशिप है यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए आप लोगों को सारे फीचर्स यहाँ पर मैं बारी बारी से समझा देता हूँ। यहाँ से आप स्कैन एंड पे कर सकते हो, उसके बाद बिल्स एंड रिचार्ज कर सकते हो। यहाँ आप किसी भी UPI id से किसी को भी पेमेंट कर सकते हो और यूपीआई नंबर से भी आप किसी को भी कहीं भी पेमेंट कर सकते हो। अब देखिए यहाँ पर आपको किसी को भी पेमेंट करना हो, यानी कि किसी को पैसे भेजना है तो आप कैसे भेजोगे। तो जस्ट यहाँ पर देखिए सबसे पहले आप अगर स्कैन करके पेमेंट करना चाहते हो तो इस ऑप्शन पर क्लिक करके स्कैन करके पेमेंट कर सकते हो। लेकिन अगर आपको UPI id से किसी को भी पैसे भेजना है तो जस्ट यहाँ पर पे एनी UPI id पर क्लिक करोगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। फ़ोन नंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे और यहाँ से आप कॉन्टैक्ट्स को अलाउ करोगे। यहाँ से आपको जिस भी नंबर पर पैसे भेजना है उसका नंबर यहाँ पर सर्च कर लोगे या फिर आप यहाँ पर सर्च कॉन्टैक्ट पर क्लिक करोगे। यहाँ से आप नंबर डालोगे, जिसको भी पैसे भेजना है उसका फ़ोन नंबर डालोगे। अगर वो कोई भी यूपीआई एप्लीकेशन चलाता है तो जस्ट उसके नंबर का यहाँ पर UPI id शो हो जाएगा। यहाँ अपने कॉन्टैक्ट में से जिस बंदे को पैसे भेजना है उसका यहाँ पर नाम आप सर्च करोगे। यहाँ पर आप उसका नाम सर्च करोगे और यहाँ पर सेलेक्ट कर लोगे। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने उसका नंबर और उसका नाम आ जाएगा। यहाँ पर आपको जितना भी अमाउंट पेड करना है जस्ट यहाँ पर अमाउंट डालोगे। अब आप यहाँ से बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लोगे। जो भी बैंक अकाउंट से आपको पैसे भेजना है यहाँ चेंज वाले बटन पर क्लिक करके आप चेंज भी कर सकते हो, किसी दूसरे बैंक अकाउंट से पेमेंट कर सकते हो। जस्ट यहाँ पर पे वाले बटन पर क्लिक करेंगे पेमेंट करने के लिए। अब यहाँ पर आपको अपना यूपीआई पिन डाल देना है। यूपीआई पिन डालकर जैसे ही आप यहाँ पर राइट क्लिक करोगे यहाँ पर आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पर मेरे अकाउंट से दस रुपये कट गए हैं और उसके अकाउंट में दस रुपये क्रेडिट हो गए हैं जिसको मैंने पैसे भेजा है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने पेमेंट सक्सेसफुल कर दिया है। जस्ट डन वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। अगर आपको इसी तरह UPI id से पैसे भेजना है तो UPI id वाले सेक्शन पर क्लिक करोगे, यहाँ पर UPI id डालोगे। जैसे कि देखिए मैं यहाँ पर अपना एक दूसरा UPI id डालता हूँ। यहाँ पर मैंने UPI id डाल दिया है। जस्ट यहाँ पर आप देख सकते हो कि UPI id डालने के बाद मैं यहाँ पर पैसे भेजने वाला हूँ। मैंने यहाँ पर दस रुपये डाल दिया। जस्ट यहाँ पर फिर से पे वाले बटन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर अपना यूपीआई पिन डालोगे। जैसे ही पेमेंट करोगे यहाँ पर आप देख सकते हो कि UPI id से भी मैंने यहाँ पर पेमेंट किया और यह पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। तो इस तरह से आप मोबाइल नंबर के थ्रू या फिर UPI id के थ्रू आसानी से पेमेंट कर सकते हो Flipkart से, और आप स्कैन एंड पे भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप Flipkart UPI आसानी से चला सकते हो। उसको मैनेज कैसे करना है इस बारे में भी मैं आपको पूरा डिटेल्स में बता दूंगा। अगर Flipkart UPI में कोई दूसरा बैंक अकाउंट ऐड करना है तो इसके लिए जस्ट नीचे आओगे, यहाँ पर आपको पेमेंट मेथड्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करते हो ऐसा इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि बैंक ऑफ बड़ौदा मैंने ऐड किया था तो बैंक ऑफ बड़ौदा का अकाउंट यहाँ पर ऐड है, ये प्राइमरी है। अगर दूसरा बैंक अकाउंट ऐड करना है तो जस्ट यहाँ ऐड बैंक पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करोगे ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर बैंक का नाम डालोगे, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का यहाँ पर अकाउंट ऐड करना है। Just State Bank of India को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर यह आपके बैंक की डिटेल्स को चेक करेगा, आपका यहाँ पर बैंक अकाउंट डिटेक्ट कर लेगा।
जस्ट आपको यहाँ पर डन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही डन पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आप देख सकते हो कि बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है। बैंक ऑफ बड़ौदा और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया दोनों बैंक अकाउंट मेरा ऐड हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर एक डिफ़ॉल्ट बैंक अकाउंट देखना है। जैसे कि सबसे ऊपर में है प्राइमरी बैंक अकाउंट, यानी कि कोई भी अगर पैसे भेजेगा मेरे Flipkart के UPI id पर तो वो इसी बैंक में आएगा। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हो तो जिस बैंक में आपको पैसे लेना है उस बैंक अकाउंट पर क्लिक करोगे। यहाँ पर आपको क्या करना है कि सेट एज प्राइमरी पर क्लिक कर दोगे तो जिस बैंक अकाउंट को आपने प्राइमरी पे सेट किया है वो आपका प्राइमरी अकाउंट बन जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि अब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पर मेरा प्राइमरी अकाउंट हो चुका है। अगर आपको रुपे क्रेडिट कार्ड ऐड करना है, ऐड रुपे क्रेडिट कार्ड पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आप अपना बैंक सेलेक्ट करोगे कि किस बैंक का आपके पास रुपे क्रेडिट कार्ड है, उस बैंक को यहाँ पर सेलेक्ट करोगे और आप अपना कार्ड नंबर डालकर आसानी से यहाँ पर ऐड कर सकते हो। अगर आपको अपने Flipkart UPI का क्यूआर कोड देखना है तो क्यूआर कोड देखने के लिए जस्ट आप यहाँ पर क्लिक करोगे माई क्यूआर कोड वाले बटन पर। जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करोगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको Flipkart का क्यूआर कोड देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पर अपना क्यूआर कोड आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको अपने अकाउंट का बैलेंस चेक करना है कि आपके अकाउंट में कितना अवेलेबल बैलेंस है तो जस्ट इसके लिए आपको क्या करना है, स्क्रॉल करके नीचे आओगे, पेमेंट मेथड वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, यहाँ पर जिस बैंक का बैलेंस चेक करना है उस बैंक अकाउंट को सिलेक्ट करोगे। यहाँ पर आपको चेक बैलेंस वाले बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आप अपना यूपीआई पिन डालोगे और आपके अकाउंट में कितना बैलेंस है ये आपको यहाँ पर शो कर देगा। तो इस तरह से आप अपने अकाउंट के बैलेंस को भी चेक कर सकते हो। अगर आपको यहाँ पर पिन चेंज करना है तो चेंज पिन पर क्लिक करके पिन चेंज कर सकते हो। अगर आपको पिन भूल गए हो तो यहाँ पर पिन को जनरेट भी कर सकते हो।
आशा करता हूँ आज का वीडियो देखकर आप लोग सीख चुके होंगे कि किस तरह से आप Flipkart UPI का कम्प्लीटली यूज़ कर सकते हो और अपने यूपीआई अकाउंट को किस तरह से Flipkart पर मैनेज कर सकते हो। सो अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। सो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।